So guys finally free fire का ओ बी थर्टी वन का advance server आ चुका है। जैसे advance server आता है तो free fire के सभी ऑडियंस प्लेयर के मन में एक बड़ा डाउट निकल के आ जाता है बहुत सारा ये कि भाई इस बार जो ओ बी थर्टी वन का अपडेट आएगा या जो advance server में क्या क्या न्यू चीज़ आई, कौन सी न्यू गन आई है, कौन सा न्यू मैप आया, कौन सा न्यू पेट आया, कौन सा न्यू कैरेक्टर आया, साथ ही साथ कौन से न्यू इमोट्स आए, तो सब कुछ गाइस आज की वीडियो में आपका भाई बताने वाला है।
नहीं बताऊंगा।
तो गाइस आप इस चाचा के बातों पे ध्यान मत देना, ये बीच बीच में कहाँ से आ जाता है भाई, कौन है एडिटर, इसको पता करो, इसको <laughs> कौन बीच बीच में डालता है। तो गाइस आपका भाई बताने वाला जो कि AJAY BHAI आप लोग का है। तो यहाँ पे बात करने आएंगे कि free fire के क्या क्या आपको free fire के ओ बी थर्टी वन के बाद अपडेट दिखाई देंगे। साथ ही साथ आज free fire का टू नाइट अपडेट क्या आप लोगों को दिखाएगा वो भी मैं आप लोगों को एक छोटा सा अपडेट यहाँ पे बता दूंगा। सो गाइस जैसे कि आपको मालूम free fire का अपडेट बताने से पहले हमेशा की तरह आपसे हमेशा क्वेश्चन एक पूछा जाता है। तो गाइस फाइनली आप लोग गेम प्ले में भी देख सकते हो कि गाइस यहाँ पे आपको free fire में विंटरलैंड इवेंट जैसा थीम पे आप लोगों का पूरा मैप आ चुका है। बट गाइस यहाँ पे मैं आपको बता दूं ये सिर्फ ओनली इस एरिया के लिए जो आपका ये होता है, कमेंट करके नाम बताना इस जगह को क्या बोलते हैं बरमूडा रिमास्टर में प्लेस को। यहाँ पे सिर्फ आपको यहाँ पे दिखाई देगा विंटर पे पूरा थीम, मतलब यहाँ पे स्नो गिरते रहेंगे, अदर जगह पे नहीं गिरते रहेंगे। तो ये आपके free fire में सबसे फर्स्ट आप लोग का एक अपडेट भी बता दिया, साथ ही साथ इसका क्वेश्चन का मुझे कमेंट भी करना कि इस जगह का नाम क्या है। तो गाइस यहाँ पे आप बात करते हैं सबसे फर्स्ट अपडेट की जो कि आप लोग के free fire के टू नाइट अपडेट में आज दिखाई देगा, जो कि गाइस आप लोगों का कल ट्वेंटी तारीख होने वाला है। कल ही आप लोगों को बुया इवेंट का पिक डे होगा, जो कि लॉगिन रिवॉर्ड में आप लोगों को वहाँ पे कैरेक्टर साथ ही साथ अदर रिवॉर्ड मिलेंगे आप लोगों को। गाइस वहाँ पे आप लोगों का बहुत लोगों का डाउट था कि भाई मॉन्स्टर ट्रक की स्किन लेने के लिए कितने टोकन चाहिए, साथ ही साथ फीमेल बंडल डायमंड और के वॉचेस वेपन और लेने के लिए। तो गाइस आप लोग के सामने यहाँ पे देख सकते हो एटी टोकन आप लोग को यहाँ पे चाहिए होंगे मॉन्स्टर ट्रक ये सब लेने के लिए। साथ ही साथ अदर अदर रिवॉर्ड के लिए आपको अलग अलग यहाँ पे लिखे हुए आप खुद भी पढ़ सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे आप लोगों का कल ही आज मतलब आज रात को बारह बजे के बाद आपके free fire में आ जाएगा टोकन टावर इवेंट, जिसमें आप लोगों को ईवो बंडल्स मिलने वाले, जिसके लिए आपको अच्छे खासे डायमंड जाएंगे, जो कि कोबरा थीम पे। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा अगर आपको नहीं लगाना है, असली बात इतना पैसे पाँच छः हज़ार रुपये में अगर आप अच्छा सा खुद का घर पे भी कपड़ा पहन पाओगे, और नहीं तो अगर ज़्यादा पैसा हो गया तो अपने फैमिली मदर फादर को कुछ गिफ्ट कर दो हैप्पी न्यू ईयर के थीम पे, माँ बाप भी खुश हो जाएंगे और आपका काम भी हो जाएगा। और बंडल्स गाइस ज़्यादा से ज़्यादा आप एक हफ्ते, दो हफ्ते, दो महीने, छः महीने पहनोगे, फिर न्यू बंडल आएगा तो फिर आपका मन होगा कि काश वो वाला बंडल ले लूँगा। तो ऐसा आप लोग को होगा। ऐसा कोई आपके भाई कोई अपना यूट्यूबर ऐसा बात ये सब करता है कि नहीं मुझे पता, बट आपका भाई आप लोग का रिलेशन मतलब हम फैमिली मानता हूँ। तो गाइज आपको फैमिली के सजेस्ट करूँगा, आपकी थिंकिंग जो भी आप करो। आप बढ़ते हैं हमारे यहाँ पे मेन अपडेट्स की, जो कि आप लोग के ओ बी थर्टी वन updates के निकल के आ रहे हैं। तो सबसे पहले फ्री रिवॉर्ड की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको फ्री रिवॉर्ड यहाँ पे देख सकते हो फाइनली निकल के आ चुका है कि क्लैश स्क्वाड में यूएमपी की गन स्किन कैसी लुकिंग वाइज होने वाली है। साथ ही साथ आप लोग का बी आर रैंक सीजन जो आएगा उसका भी आप लोग को यहाँ पे फ्री में देख सकते हो। फार्मास की स्किन दोनों आप लुकिंग वाइज देख सकते हो, ये आप लोग को मिलने वाला है, इसका नाम भी आप पढ़ सकते हो। तो ये आप लोग को इस बार free fire के मतलब न्यू रैंक सीजन जो आएगा सी एस का, साथ ही साथ रैंक का, उसमें आप लोग को रिवॉर्ड मिलेगा। उसके साथ साथ और भी हम इवेंट्स के बारे में बात करें तो सबसे फर्स्ट अपडेट यहाँ पे आप लोग के सामने जो free fire में मैंने आप लोग को ऑलरेडी बताया था, ये वाला पेट आने वाला, तो येती नाम का गाइस ये पेट है जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि आप लोग के free fire के विंटर लाइन इवेंट के थीम पे आने वाला, जो कि मैंने ऑलरेडी बता दिया। गाइस आपने हमारी विंटर लाइन वाली वीडियो नहीं देखी कि विंटर लाइन थीम पे इस बार क्या कौन से इवेंट आने वाले, कौन से क्या कुछ आने वाले, तो जो से जाके चेकआउट कर लेना, डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। अब बात करते हैं उसके अलावा यहाँ पे तो गाइस आपके free fire में एक न्यू कैरेक्टर भी आने वाला है, जो कि यहाँ पे निकल के उसका लुकिंग वाइज नहीं है, इसका मतलब फेस तो नहीं दिखाएगा, मिस्टीरियस कैरेक्टर के नाम से दिया गया, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। और इसकी स्किल के बारे में बात करो तो गाइस इसकी स्किल ये होने वाली कि अगर आप लोग को कोई एआर गन से आपके ग्लू वॉल को फोड़ने का ट्राई करेगा तो जो लाइक रोबो पेट आपका जैसे ग्लू वॉल को मतलब फोड़ने में टाइम पीरियड लेता है, उसके सामने मान लो फिफ्टी एच पी का एक मतलब और ब्लू कलर का लगा देता है लेयर, तो सेम इसका भी ऐसा होना है, ग्लू वॉल फोड़ने में इसको ज़्यादा टाइम लगेगा। साथ ही साथ आप किसी दूसरे का ग्लू वॉल फोड़ोगे तो थोड़ा वो जल्दी कर देगा, यही मेनली इसका काम होने वाला है। तो गाइस आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो इस पेट की मतलब ये कैरेक्टर की एबिलिटी आपको लुकिंग वाइज कैसे क्या लगी, तो मुझे बहुत ही नॉर्मल लगी, कोई इतनी खास तो नहीं लगी। और साथ ही साथ गाइस इस पेट की भी एबिलिटी पे मैं अलग से वीडियो बनाने वाला, तो टेंशन लेने की बात नहीं, क्योंकि उसमें समझाऊंगा एकदम अच्छे से कि उसका कुछ रेड्यूस डैमेज ये सब करेगा, सब कुछ आपको मैं अच्छे से समझाने वाला हूँ। उसके साथ साथ गाइस यहाँ पे आपके free fire में दो न्यू एनिमेशन आने वाले जो कि लुकिंग वाइज बहुत ही ओपी है भाई, मतलब one of the best animation मुझे लगे, जिसमें सबसे फर्स्ट एनिमेशन आप लोग के सामने यहाँ पे देख सकते हो, जो गाइस ऐसे लॉबी में भागते हुए आएगा ब्लू कलर के घोड़े पे, जो कि लुकिंग वाइज बहुत ही डेंजरस लगने वाला है। और साथ ही साथ गाइस आपको देखते याद आ गया होगा कि free fire के जो न्यू एक डायमंड वाल का बंडल आया था उसी पे थीम इन्होंने बना दिया है, जो कि आप लोग को एनिमेशन में मिलेंगे अच्छे खासे डायमंड लूटने वाले। साथ ही साथ गाइस यहाँ पे सेकेंड एनिमेशन वाला भी निकल के आ चुका है, जो कि आप लोग के विंटरलैंड थीम पे आने वाला है, जो कि यहाँ पे आपको लग ही रहा है सेंटा क्लॉज में जिससे दिखाया जाता है कार्टून्स में या माना जाता है कि ऐसे <laughs> घोड़े पे बैठ के जो आते हैं, सेम उसी थीम पे यहाँ पे free fire ने लॉन्च कर दिया, जो कि आप लोगों को दिखाई देने वाला है। साथ ही साथ एक छोटा सा और अपडेट बता दूं गाइस, आपके free fire में जो अभी आपने एनिमेशन देखा यहाँ पे सेंटा वाला, वो गाइस आप लोगों का यहाँ पे स्काईविंग की स्किन भी होने वाली है, जो कि विंटरलैंड थीम पे आने वाली है। सबसे फर्स्ट अपडेट आप लोग का अपने भाई ने बताया, अभी तक किसी ने नहीं बताया होगा कि स्काईविंग की ऐसी स्किन भी आप लोगों को दिखाई देने वाले है। साथ ही साथ आप यहाँ पे बात करेंगे हमारे free fire के कुछ न्यू इमोट्स की, जो कि आपको जल्दी दिखाई देंगे, मतलब O B thirty one update के बाद ही दिखाई देने वाले, जो कि गाइस सबसे फर्स्ट इमोट आप लोग के सामने यहाँ पे देख सकते हो, स्टोन पेपर सीजर वाला मुझे लग रहा है सेम इमोट है गाइस, बहुत ही ओपी इमोट है ये सब आपके, मुझे तो बहुत अच्छे इमोट्स लगे। आप मुझे कमेंट करके जो बताना सारे इमोट्स में सबसे बेस्ट कौन सा लगा। तो फर्स्ट इमोट गाइस आपका ये है, सेकंड इमोट गाइस ये आपके वॉलफ्रो से मुझे लग रहा है थीम पे इन्होंने बना दिया, जो कि लुकिंग वाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं सामने कुछ एक शील्ड तोड़ रहा है। अभी इसका एनिमेशन पूरा अच्छी तरीके से I think नहीं आया, या पता नहीं O B thirty one update के बाद ही आप लोगों को पता चलेगा। साथ ही साथ गाइस यहाँ पे थर्ड एनिमेशन देख सकते हो फायर वाला, जो कि बहुत ओपी फील आएगा। ये गाइस आपके लॉबी में जब आप करोगे ना तो आपके सामने वाले बंदे तो पूरे मतलब घबरा जाएंगे। बट गाइस ये अच्छे खासे डायमंड पे आपको मिलने वाले हैं। और सबसे लास्ट हो गाइस बहुत ही फनी इमोट है, यहाँ पे देख सकते हैं बच्चे जैसा रो रहा है ये बंदा, मतलब जिससे इसको गोली लग गई और फिर वो रोते ना गाइस, तू नहीं मुझे मार पाए, देखो सकते गाइस ये बहुत फनी लगा है। तो मुझे ये चार इमोट आपके free fire के OB31 updates में आएंगे, जो कि सबसे लास्ट वाला मुझे बहुत फनी लगा। साथ ही साथ उससे पहले सभी के सभी बेस्ट इमोट थे। आप कमेंट करना आपको कौन सा बेस्ट लगा। उसी के साथ साथ गाइस आपके free fire में न्यू चीज़ और ऐड हो गई है। आपके free fire में साउंड म्यूजिक ये सब तो था ही, अब आपके free fire में वाइब्रेशन भी आने वाला है। मतलब आप जब गन फायर या व्हीकल चलाओगे तो आप में मोबाइल में वाइब्रेशन वाली फीलिंग आएगी। नॉर्मल समझ सकते हैं आपके मोबाइल में टच पैड अगर आपने वाइब्रेशन पे किया होगा तो आपको वाइब्रेशन वाइब्रेट फील आता है, सेम आपको फील आएगा। और जब आप गाड़ी चलाओगे तब आप लोग को फीलिंग आने वाला है। I think in future free fire ऐसा भी दे सकता है, गन्स में भी आपको फील देने लगे। तो आपके free fire में न्यू चीज़ सेटिंग में ऐड होगी जो कि वाइब्रेशन होने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग के न्यू रैंक मोड आने वाला है गाइज। आपका क्लैश उसका रैंक था, आपका जो normal battle royale rank game था, अब थर्ड यहाँ पे ऐड कर दिया गया आयरन केज रैंक मोड। तो गाइज मुझे लगता है ये भी सी एस रैंक जैसा, इसमें भी फिर पब्लिक भाई हीरोइक जाना हीरोइक जाना, कुछ उसके रिवॉर्ड वो लोग दे देंगे। तो मतलब आप आपको हर जगह हीरोइक जाना, मतलब और आपको गेम खेलना पड़ेगा। ये I think यहाँ पे लिखा गया कि रैंक दिया गया है। तो ये आपके free fire में आयरन केज जो आपको मालूम होगा, आपको पता होगा लॉन ऑफ मोल्ड जो आपका था, उसी में आप लोग को यहाँ उसमें भी रैंक चीज़ होने वाला है। देखते क्या कुछ होगा, जो OB31 का अपडेट्स आएंगे तो उसमें मैं आपको बता दूंगा। हाँ, और मैंने अभी तक आप लोगों को सब्सक्राइब करने बोला नहीं, तो मतलब आपने किया नहीं क्या? जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को भी लाइक कर दो। ऐसे इन फ्यूचर भी free fire के 100% अगर आपको अपडेट्स चाहिए होंगे, साथ ही साथ रिडीम कोड तो अभी मिलने वाला है आपको मालूम है, एशिया चैंपियनशिप में मिस आउट नहीं करना चाहते, सबसे पहले आपका भाई दे देगा, तो जो उसे कर लेना। साथ ही साथ आप मेरे साथ खेलना चाहते हो तो Facebook पे फॉलो कर लो यार, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे मैं per day 4 hours live करता हूँ, तो आप जो उसे वहाँ पे फॉलो कर लो, साथ में खेलेंगे। तो गाइस ये आपके free fire के मेन अपडेट थे जो कि आपको OB31 update के बाद दिखाई देंगे। इसके अलावा भी और भी अपडेट है जो कि इन फ्यूचर आपको वीडियोस में मिलने वाली है, तो चैनल को जैसे सब्सक्राइब करके रखना है। साथ ही साथ next gold royale क्या कुछ होने वाला पूरा 100% आपको मतलब I think कल परसों में मैं आप लोग को बता दूंगा, तो वो भी अगर आपको देखना होगा तो जो उसे चैनल को सब्सक्राइब करते जाना, वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों का शेयर करना, जो उन्हें भी free fire के सारे के सारे OB31 के अपडेट्स मिल जाए। सो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.